हेलो, वाट्स आप गाईज, मैं नेम इस पिनुत बाद उर्थापा एंटोर इन इस फीडियो वेविल सी स्लाइडर लोडिंग इफेक्ट इन प्योर सीसेस इन हिंदी तो चलिए गाईज, सुरू करते हैं सबसे पहले आप सभी को बहुत बहुत स्वागत करना चाहूंगा on CSS Advanced Tutorial in Hindi in 2022 पर अपलोड कर चुका हूं गाईज, आपको जब भी फ्री टाइम में जरूर जरूर चेकाओट कीजिए, आपको बहुत मजाने होला है और गाईज, तो देखिए, आज का बहुत ही ज़्यादा ऑस्सम हने वाला क्यों कि आज हम फाइनली देखने वाले Slider Loading Effect in CSS जी हां गाईज, तो यह Slider Loading Effect क्या होता है बोलने से गाईज, मैंने खुदी इसका नाम रग दिया Slider Loading Effect यह बस मुझे यह अच्छा लगा एंड आइज, यह स्लाइड कर रहा है from left to right and from again right to left तो यह स्लाइड लोड़िंग एफेक्ट आप देख सकते हो कि इसी बहुत ही ऑस्सम लग रहा है, मतलब कितना क्यूट लग रहा है कि background में जो एक color है हमने जो भी यह word लिखा है उसका जो color है, basically text का जो color है, आप देख सकते हो एक line है, जब जब उसकी उपर से गुजरता है, उसकी उपर एक color add हो जाता है and the moment वापस जब उस जगे से जाता है, तो उसका color back to normal हो जा रहा है जो guys ही बहुत ही awesome है, बहुत ही cool है, आप इसके साथ बहुत कुछ कर सकते हैं, अपने project में इसको add करा सकते हूँ, बहुत awesome लगने वाल है अब हम बीना किसी देरी की वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले quick update देना चाहूँगा guys, आप ही के love and support से हमने 2 lakh subscriber complete कर लिया अब हमारा next target है 3 lakh subscriber and guys मैं चाहूँगा, अब भी तक अगर अपने मेरे चैनल थापर technical को subscribe नहीं किया, प्लिस guys subscribe कर लिजेगा अब बिकाउज मैं डेलिया से awesome videos upload करता रहता हूँ and मैं बिल्कुल नहीं चाहता है कि आप उसको miss कीजी, all right guys, आप देख सकते हूँ कि मैं अपनी VS Code Editor पर आचुक हूँ and अगर आप मुझे follow कर रहे हो, तो guys, आज मेरा 29th video ने जा रहा है on CSS Master Series के पर ठीक है, अगर मैं आपको create कर लीजिएगा, you know, new file पर जाएए and अब कुछ भी नाम देशा क्यों मैं देता हूँ, slider loading dot html, simply मैरा काम होगे, this is it, इतना ही रखना था, अभी मैं क्या करता हूँ, html 5 इतना मैं रख देता हूँ, ता कि आप लोगों को एकदम clear दिखाई दे सके, simple इसको थ्रहाँ वेब जो दिख रहा है ने, basically इसको हम tilde बोलते है, ठीक है, and इसको बहुत easily हम guys, use कर सकते है, कीबोर्ड में, आपको shift key को प्रेस करना है, and then जो numeric 1, 2, 3, start होता है, ठीक, सबसे top पे basically एक back tick रहता है, and उसी पे ही ये tilde जो symbol है, shift, and then उसको प्रेस कीजिए, आपका tilde create हो जाता है आप देख सकते हो, else वो इस्तिरके से back tick दिखा ही देता, now guys, simply आपको यहाँ पे लिख देना, simply इस्तिरके से awesome, and then again वो आपका back tick, and this is it guys, simple HTML का काम इतना ही है, and जो CSS का जो पार्ट है, basically guys, मैं internal CSS उसका रहा है, क्योंकि इतना ज़्यादा CSS उसका रहा है, लेकिन ये जो effect हो र browser जो margin लेता हम, उसको ना दे वो, and then padding भी मैं कर दूँगा, 0 सब एकदम set कर दूँगा, and then box sizing आपका हो जाएगा, simple border box, simple, इतना मेरा काम हो चुक है, and मेरा पास already guys, आप देख सकते हो, google fonts है, जहाँ पे मैंने ये fredo का one जो भी है, इसको select की हुई है, इसको मैं import करता हूँ, basically अगर आप import करते हो, आप directly उसको CSS की inside में add कर सकते थे, ठीक है, alright, यतना मेरा काम हो गया, and इसका जो font family, उसको भी मैं करता हूँ, copy, and then यहाँ पे मैं कर देता हूँ, paste, and guys, आप कोड का बिलकुल 10 सा मत लेना, मैं इसका source code free में available कर दूँगा, ठीक है, and मैं उस पे work कर रहा आँगा, into 10 pixels, simple, and अगर क्या हो रहा, तो आप यहाँ पे देख सकते हो, guys, इस video को जरू चेकाउट कीजिएगा, alright, इतना मेरा काम होगा, guys, अभी मुझे क्या करना है, उस center dip को मुझे target करना है, center underscore dip, उसको मुझे target करना है, and basically center dip में इसले ले रहा हूँ, ताकि जो मेरा h1 element ह उसका text एकदम perfectly center पे आए, and guys, अभी मैं एक काम कर सकता हूँ, कि इसका जो live server है, उसको मैं on कर देता हूँ, and उसको मैं side by side रख देता हूँ, all right, guys, तो आप आप देख सकते हो, कि मैंने दोनों को side by side रख दिया, ताकि आप लोगों को मैं एकदम clear दिखा सको कि कि किस तरीके से यहाँ पे काम हो रहा है, right, चलो, ठीके देखो, guys, अभी आपका जो awesome एकदम top पे है, मुझे एकदम perfectly both horizontally and then vertically center में चाहिए, तो वो मैं बहुत इसली कर सकता हूँ, guys, जो मेरा main center db, उसका width दोंगा, मैं 100 viewport width, it means complete, इसका जो height होगा, 100 viewport height means complete, चलो, ठीके, इसका जो background का color हो and boom, guys, आपका background color ready, right, and एक काम करता हूँ, मैं यह जो h1, इसका color filial के लिए white कर देता हूँ, ताकि आप लोगों को वो clear दिखाए दे, else, वो आपको थोड़ा सा weight दिखाए दे रहा होगा, right, तो मैं चलता हूँ, इस तरीके से, चलो, ठीक है, अभी मेरा क्या हो चुका, guys, ए आप अपने अनुशार, जितना भी आप रखना हो, आप रख सकते इसका font size, अभी फिलाल इतना रख देता हूँ, थोड़ा सा कम जूम कर देता हूँ, चलो, ठीक है, अभी देखो, guys, center dip पे मुझे चलना है, इसको perfectly, अगर मुझे center पे रखना हो, तो super duper easy, guys, display चलता हूँ, grid, and now I have to write simply one line of code, that is, place, item, center, and boom, देखो, perfectly horizontally, and then vertically center पे आचुका हूँ, चाओ, मैं बड़ा करूँ, छोटा करूँ, कुछ भी करूँ, यह हमेशा, guys, perfectly center पे ही रहने वाला है, ठीक है, मेरा अब इतना काम होगी है, मुझे बस इसको एक काम करना है, text transform, simply, एक second, उसको ही कार दि and then after, लेकिन आज हम सिर्फ before देखेंगे, and in case अगर आपको नहीं idea, CSS Master Series का पांचवा वीडियो ही, guys, आप देख सकते हो, before and then after, pseudo elements को पर complete वीडियो बनाया था, before and after, in one वीडियो, इस वीडियो को जरूँ चेक आउट कीजिए, guys, बहुत important वीडियो था, ठीक है, वापस इसको अगर दोनों का सेम होना बहुत जरूए, यह देखो, guys, का आओ जाता है, तो कम जूम कर देता हूँ, अब देख सकते हो, guys, दोनों side by side कुछ इस तरीके से मुझे दिखाई दे रहे, ठीक है, आभी उसका आपको बिल्कुल टेंसर नहीं लेना, आभी इसका जो वीडियो है, लेकिन इसका जो background color है, guys, वो जरू मैं change करना चाहूंगा, and that is, कौन सा background color लिया है, मैंने green लिया, right, so वो यह वाला color था, मैं यहाँ पे चलता हूँ, अब देख सकते हो, guys, यह मेरा before, मतलब, जो भी मेरा original text है, उसके पहले, जो कुछ आ रहा हूँ, because of this before pseudo elements, but अभी एक सेके मुझे background color नहीं चाहिए था, मुझे simply color चाहिए था, so color and then this is it, guys, so यह part and then यह part, इन दोनों को मुझे मिलाना है, ठीक है, simple, फिलाल, and वो मैं कैसे कर सकता हो, देखो, guys, now it's super duper easy, simply position देते ता हूँ, absolute, यह देखो, guys, है किनी awesome, अब इसका जो top होगा, कर दूँगा, zero, इसका जो left में चाहूँगा, guys, दोनों side by side perfectly दिखे, ठीक है, अब अगर आप सोच रहो, guys, जो मेरा original वाला था, यह, जिसका color है white, वो काँ भाग गिया, कहीं नहीं भागा, guys, वो justice की पीछे है, अगर मैं left कर देता था 10 and then RAM, आप देख सकते हो, guys, original वाला उसी के पीछे है, लेकिन जो मैंने before pseudo element की मदद से, जो content मैंने दिया, वो ठीक, उसके ऊपर perfectly, top 0 and then फिलाल तो अभी left मैंने 10, basically 100 pixel देते है, इसलिए आपको इस तरके से दिख रहा है, लेकिन यह आपको देना है 0 ही, ठीक है, ताकि totally उसके ऊपर आजा है, and हाँ, अब वो जो एक line आपको देखते है, जो width कितना देना, let's go with 4, not 4, 0.4 RAM, ठीक है, basically उसकी width और बाकी कुछ नहीं, and then solid एक line मुझे चाहिए, you know, and simple, and उसका जो color होगा, same यही color आपको देना है, ताकि दोनो एक ही लगे, simple, control एक सेफ करता हो, this is it, अब आप देख सेटे हो, कैसी है, यहाँ पे आपको दिखाई दे so, guys, आप देख सकते हो, कि वो यहाँ पे आचुका, यह आप देख सकते हो, बार, तो guys, मुझे खाले, अब width के साथ खेलना, और बाकी कुछ नहीं, ठीक है, तो simply मैं चलता हूँ, animation, animation का नाम दे देता हूँ, slide, कितने second के लिए, 4 second, let's go with 3 seconds, and then, इसका जो guys, speed linear रख देते, it I need to write keyframes, and इतना याद रखना काई, जब भी आप animation के साथ खेल रहे हो, या कुछ भी इस तरीके से transform transition के साथ खेलती हो, always make sure करना कि आप आगे prefix लगाओ, like webkit हो, you know, इस तरीके से आप देख सकते हो, and simply इसको copy करना है, इस तरीके सापको paste कर देना, यह make sure करेगा, कि अगर in case आपके browser पर support नहीं करता, तो यह prefix make sure करेगा, all right, मैं जानों उसके add नहीं करता, guys, क्योंकि same piece of code मुझे बारवा लिखना पड़ेगा, लेकिन हाँ project में 110% make sure करता हूँ, कि मैं उसको add करूँ, ताकि हर browser पर यह animation जरूर support हो, same with आपका यह keyframes, guys, मालब कुछ नहीं करना है, जो property आप लिखते हो, उसके आगे खाली यह webkit, opera के लिए, oh, नहीं तो MS, Firefox का अपना खुद का मलब, it's super duper easy, ठीक है, मैंना already video बनाया, guys, जरूर check out कीजेगा उस पर भी, चलो, इतना मेरा काम हो गया, अभी guys, it's super duper easy, 0% पे मैं, खाली मुझे width के साथ केलना है, फिलाल मैं देत आप 0%, यह देखो guys, आप देख सकते हो, यह जो line है, and I don't know यह इतना दिरी क्यों चल रहा है, let's go with 2%, आप देख सकते हो guys, यह देखे line, आप देख सकते हो line, ठीक है, अब बस simple इतना ही है, मुझे इसको तीन बार copy करना, for 50% and then 100%, मैं चाहूंगा 50% मैं guys, एक complete 100% cover कर ले यह द देख सकते हो guys, 0-50 यहां तक पहुचेगा, वापस 50-0 यहां पे आएगा, तो अब मैं क्या करूँग, I mean इसका color तो कुछ हो नहीं रहा, so guys, उसके color, you know, side by side हटाने के लिए, मैं यहां पे चलूँगा, और एक property लिख दूँगा, that is overflow hidden control, I save करता हो, and boom guys, देखा, सिर्फ एक overflow hidden लिखा, and हमारा काम कितनी easily हो गया, so this is it, आज इस वीडियो के लितना ही, and I really hope guys, आपको वीडियो बहुत पसंदा होगा, जहां हमने देखा, कितनी easily guys, हमें sliding loading effect कर सकते थे, with the help of pure CSS, and I really hope guys, आपको वीडियो बहुत पसंदा होगा, क्योंकि it tricky था, and कुछ न कुछ आपको जरू नय सिखनी मिलाओगा, आज इस वीडियो में, and बताना चौंगा guys, CSS Advanced Master Series में आपको बहुत सारे ऐसे awesome tricks मिलने वाले, तो आप जरू चेक आउट कीजेगा, and बताना चौंगा guys, में daily ऐसे awesome videos create करता रहता हो, please इस वीडियो के एक लाइक जरू कर दीजेगा, अपने सभी दोस्तों को share कर दीजेगा, खासकर आपका WhatsApp group बहुत important है, and बताना चौंगा guys, में daily ऐसे awesome videos create करता रहता हूँ, अब भी तक अगर आपने मेरे चैनल था, आपर technical को subscribe नहीं किया, please subscribe कर लिजेगा, right side में red color का bell icon एक घंटी दिखाई देगा, hit किजे, click किजे, ताकि आप daily ऐसे awesome videos miss ना करे, and कुछ भी doubt दो तो बेफिकर हो के नीचे comment कीजे, मैं आपकी जरूर है help करूंगा, so till then guys, thank you so much, take care.